तो दोस्तों, क्या आप लोगों के साथ भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है कि आप लोग जब भी गूगल पे अकाउंट को बना रहे हो, आपके साथ एक प्रॉब्लम आ रही है कि account suspended, you must be over 18 to use Google Pay account, ठीक है। ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है कि आप लोग बिना अठारह साल से अठारह साल के पहले आप लोग अकाउंट नहीं बना सकते हो। तो ये वीडियो देखिए, आपको मैं बताऊंगा कि किस प्रकार से आप लोग अकाउंट को बना सकते हो और कैसे प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको यही बताऊंगा कि कैसे आप लोग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो अगर आपके साथ ऐसा प्रॉब्लम आता है तो। तो चलिए वीडियो को वीडियो की ओर चलते हैं। तो दोस्तों, मैं बता दूं आपको कि ये प्रॉब्लम आने का रीज़न क्या होता है, फिर बताऊंगा आपको सोल्यूशन कि आपको कैसे ये प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। दोस्तों, मैं आपको सॉल्व करना तो बताऊंगा ही, उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि आखिर क्यों ये प्रॉब्लम आती है। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम आने का सिर्फ एक रीज़न होता है, एक या दो रीज़न। पहला, अगर आपने गूगल पे अकाउंट को अपडेट नहीं किया है, एप्लीकेशन को, तो अपडेट कर लेना। और दूसरा क्या है, आप लोग जो है जो भी जीमेल से साइनअप कर रहे हो उस जीमेल का जो भी जो है डेट ऑफ बर्थ है वो अठारह नहीं है, जिस वजह से प्रॉब्लम आती है। तो मैं इस इस पर क्लिक किया और मैं चेंज अकाउंट पे क्लिक किया और यहाँ पे मैं देखो यहाँ पे मैं करता हूँ कंटिन्यू। तो ये मैं कंटिन्यू पे क्लिक किया और एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक किया। अब देखो यहाँ पे देख सकते हो user under the age of 18 may not use, ठीक है, ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है। तो आप लोग को ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है, तो दोस्तों मैं आपको लाइव सॉल्व करके बताऊंगा और वीडियो को आप लोग ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, क्योंकि मैं आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व करके बताऊंगा। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बोला कि अगर आपका जीमेल में अठारह साल नहीं हुआ है तब ये अकाउंट नहीं बनेगा। तो ये अकाउंट बनाने का एक तरीका है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसे सॉल्व करने के लिए सिंपल सा करना क्या है कि आपको जो है अपने जीमेल अकाउंट को ओपन करना है। तो मैं करता हूँ जीमेल को ओपन। तो मैं पहले तो जीमेल को यहाँ से देख लेता हूँ मेरा जीमेल कहाँ है, ठीक है। तो फिर मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना है। तो ये है हमारा, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इस एप्लीकेशन पर क्लिक इस एप्लीकेशन पे क्लिक करता हूँ। तो मैंने जीमेल एप्लीकेशन को ओपन कर लिया। अब आपको करना क्या है कि यहाँ प्रोफाइल वाले बटन पर प्रेस करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज योर अकाउंट, तो मैनेज योर अकाउंट पे क्लिक करना। ये हम मैनेज योर अकाउंट पे आ चुके हैं। अब आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा वीडियो को। यहाँ से आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन पे आपको क्लिक करना है। ऑप्शन तो मिल रहा है ना, यहाँ पे आपको प्रेस करना है। तो ये मैंने क्लिक किया है। उसके बाद आपको नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हो नेम भी दिखेगा और डेट ऑफ बर्थ भी दिखेगा। तो डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करना है, जैसे कि मैंने डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि जो आपका ईयर है वो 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 कम है, मतलब अठारह साल मेरा यहाँ पे नहीं हो रहा है जीमेल में। तो सिंपल सा करना क्या है, इस पर प्रेस करना है। तो मैं इस पर प्रेस करता हूँ और यहाँ से मैं कर देता हूँ इसको अठारह, ठीक है। अठारह कैसे करना है, यहाँ से मैं लिख दूँगा दो हज़ार चार, ठीक है। तो ये अठारह हो जाएगी। आपको बढ़ा लेना है अपने अनुसार, तो मैं यहाँ से बढ़ा लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ से कर दिया है दो हज़ार चार और मैं यहाँ से अब क्लिक करता हूँ, यहाँ पे नीचे जाता हूँ और यहाँ पे ऑप्शन मिल रहा है मुझे सेव का, तो मैं सेव पे क्लिक करता हूँ और ये बोल रहा है कि आप लोग जो है अठारह साल के हो जाओगे, आप लोग कन्फर्म करो। तो यहाँ से हम कर देते हैं कन्फर्म, ये हो जाएगा हमारा कन्फर्म, ये डेट ऑफ बर्थ अपडेटेड। अब चलते हैं हम अपने एप्लीकेशन में गूगल पे का अकाउंट में। तो ये हम गूगल पे का अकाउंट यहाँ से ओपन करेंगे। तो भाई कहाँ चला गया, तो यहाँ से हम देखते हैं एप्लीकेशन कहाँ गया। हाँ ये है। तो इस एप्लीकेशन को हम करते हैं ओपन और फिर यहाँ पे क्लिक करते हैं चेंज अकाउंट और एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं और आप लोग देख लेना जो है हमारा प्रॉब्लम हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो जैसे सॉल्व होता है एक लाइक कर दीजिएगा। देख सकते हो ओटीपी आ गया है और सक्सेसफुली मेरा अकाउंट बन चुका है। तो एक लाइक करना बनता है तो ज़रूर लाइक कर दें और बस इतना ही वीडियो में। तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें। तो बाय बाय। तो यहाँ पे ये ऑप्शन है, तो यहाँ पे आपको नोट नाउ कर देना है। ठीक है, तो हमारा जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, बस इतना ही।